Hello everyone, welcome back to one के चौदरी एजूकीशन तो कैसे हैं आप लोग और आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे रेजनेंस एफेक्ट के टाइप्स येस, पिछली क्लास में हमने डिस्कस किया था क्या होता है रेजनेंस एफेक्ट इसको समझ यहाँ पर मैंने लिखा कि एक ऐसा एफेक्ट जब पॉलारिटी प्रोड्यूस्ट इन्दर तो उसको कहते है आफ रेजोनेंस एफेक्ट यानि कि हमारे पास अगर बेंजीन हो सपोस कीजे हमारे पास अगर बेंजीन है माल लिजे मैं यहाँ पर एक्जाम्पल दिखाऊं यह देखे यह बेंजीन है और बेंजीन के केस में यह वाला जो दिख रहा है यह डबल बॉंड यह होता है पाई बॉंड और यह वाला होता है इस pie bond फ się shift होता है फिर यह pie bond आगे shift होता है तो यह effect आता हैgesetz shifting of electron का फिर से कहां से loan pair से wire bond पे जब electron shift होता है तो उस वक्त जो भी effect होता है वह transmit होता है पूरे chain में यह further transmit होता है देखिए यहाँ पर loan pair, loan pair से pivot पर shift हो रहा है यहाँ पे देखिए यह loan pair loan pair से 22 Portland मतलब double cone पर shift हो रहा है और ऐसे effect को हम कहते है Regenance effect इसके दो types होते है पहला type होता है आपका plus वाला और दूसरा type होता है negative वाला तो अभी हम पढ़ेंगे plus r effect इसमें क्या होता है the atom which lose electron towards the carbon atom are set to be a plus m effect और plus r effect जो भी atom carbon की तरफ electron को यानि की carbon की तरफ lone pair को lose कर देता है उसे हम कहते है plus r effect सोचने वाली बात है अगर यह lose कर देगा तो इस पर charge positive आ जाएगा तो जाहिर सी बात है जैसा भी यह resonance दिखाएगा उसे कहेंगे plus r और resonance का मतलब क्या है इसका यह effect पूरे chain में transmit होते रहे फर्दर तो उसे हम कहते है resonance दो लाइन में खतम कर रहा हूँ एक बार फिर से देखिए अगर मैं यहाँ पे इसे clean करूँ और आपको समझाओं तो दो चीज़े होती है step number one कि lone pair lone pair अपने electrons को donate करते हैं किसे donate करते हैं step number two वो donate करते हैं pie bond को right किसे donate करते हैं pie bond को pie bond मतलब double bond को donate करते हैं और यह effect यह जो effect है donation वाला यह पूरे chain में continue हो जाए यानि कि continue हो जाए throughout the chain तो उसे को कहते हैं resonance effect I hope समझ गयोंगे आप अच्छे से चलिए तो अगर यह चीज़े आपको समझा गया तो आग इसको continue करते हैं देखें अब क्या लिखा होगा यहाँ पर resonance effect यहाँ पर पढ़ लेते हैं the polarity produced the polarity produced in the molecule by the interaction of two pie bond और between a pie bond and a lone pair यानि lone pair और pie bond के बीच में जो interaction होता है और उस समय polarity आ जाए polarity मतलब polarity मतलब charge आ जाए plus r effect जो है मैंने आपको समझा दिया जब lone pair donate होता है double bond पे और minus r effect इसका बिल्कुल उल्टा है जब minus r effect की जब बात करोगे तो यहाँ पर ध्यान से notice करो कि यह double bond कहां पर चला जाता है किसी भी atom को अपना electron देने चला जाता है तो जब opposite shifting होती है तो उसे हम कहते है minus r effect तो यही है हमारा आज का topic क्या होता था resonance मैंने आपको समझा